retina की GENETIC बीमारियां एक ऐसा टॉपिक है जो कि कोई भी retina स्पेशलिस्ट के लिए एक दर्द का पॉइंट होता है, अच्छा नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि अभी तक retina की कोई भी GENETIC बीमारी का कोई डेफिनेट ट्रीटमेंट नहीं आया है। इस पे रिसर्च चल रही है। Gene therapy एक बहुत प्रॉमिसिंग है रिसर्च। एक retina की बीमारी का gene therapy आया भी है। तो आज हम थोड़ा समझेंगे कि ये gene therapy कैसे करी जाती है retina की GENETIC बीमारियों के लिए। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम simple language में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। retina आँख का मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है। एक लेयर के फॉर्म में ये आँख के पीछे पाया जाता है। ये लाइट को इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट करता है और ऑप्टिक नर्व के थ्रू ब्रेन तक पहुंचाता है। Retina एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर होता है। दस अलग-अलग लेयर्स होती हैं इसमें और हर एक लेयर का इम्पॉर्टेंट रोल होता है आ, उसके फंक्शन में लाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कंडक्ट कन्वर्ट करने के लिए। इसके जो मोस्ट सेंसिटिव सेल्स होते हैं वो होते हैं फोटो रिसेप्टर सेल्स। रॉड्स और कोन्स दो तरह के सेल्स होते हैं हमारे पास। रॉड्स बेसिकली कम लाइट में देखने में हेल्प करते हैं और कोन्स हमें ब्राइट लाइट में देखने में हेल्प करते हैं, डिटेल्स हमें दिखाते हैं, कलर्स हमें दिखाते हैं, शार्प vision देते हैं। तो पर्दे की GENETIC बीमारी क्या होती है बेसिकली? बेसिकली इसमें जो लाइट को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करते हैं उस साइकिल को हम विजुअल साइकिल कहते हैं। उसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं और हर एक स्टेप पे एक अलग प्रोटीन का रोल होता है और जिससे कि वो प्रॉपरली चल सके। और विजुअल साइकिल से बहुत सारे बाई प्रोडक्ट्स भी निकलते हैं जो कि जिनका डिस्पोजल ज़रूरी होता है, वरना वो सेल्स को डैमेज कर सकते हैं। तो पर्दे की GENETIC बीमारी में या तो ये बाई प्रोडक्ट्स जो बनते हैं उनका डिस्पोजल नहीं हो पाता है, कुछ जीन ऐसे म्यूटेट हो जाते हैं जो कि जिसकी वजह से इसके बाई प्रोडक्ट्स वहीं पे इकट्ठे होने लगते हैं और सेल्स को वो डैमेज करते हैं, या फिर विजुअल साइकिल का प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं हो पाता है, या फिर जो retina के जो सेल्स को मेंटेन रखते हैं, जो रेटिनल पिगमेंट एपिथेलियम है वो बाकी सेल्स को मेंटेन रखती है, तो उसकी बीमारी हो जाती है ताकि फोटो रिसेप्टर्स बेसिकली उसमें मरने लगते हैं। फोटो रिसेप्टर्स एक तरह के न्यूरॉन्स हैं और न्यूरॉन्स एक बार मर जाते हैं तो उनका वर्ल्ड में कोई भी तरीका नहीं है उन डेड न्यूरॉन्स को वापस लाने का। तो पर्दे की GENETIC बीमारी में धीरे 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 पर्दे के अंदर डैमेज होने लगता है और कभी कभी इसमें टोटल रोशनी भी जा सकती है। अब gene therapy क्या होती है? Gene therapy बेसिकली जो जीन में म्यूटेशन हुआ है, जिसकी वजह से प्रॉपर सेल्स का फंक्शन नहीं हो पा रहा है, उस जीन को बदला जाता है और उसकी जगह हेल्दी जीन इंसर्ट करा जाता है। पर्दे के अंदर बिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं, ट्रिलियंस ऑफ सेल्स होते हैं। हर एक सेल में जाके उस जीन को बदलना पॉसिबल नहीं है अभी की टेक्नोलॉजी से। तो तो gene therapy पर्दे में एक ही बीमारी है जिसके लिए gene therapy अभी अवेलेबल है, वो है Lebers Congenital Amaurosis LCA करके एक बीमारी होती है जिसमें बाय बर्थ दिखना बहुत कम हो जाता है और वो धीरे धीरे बढ़ता रहता है। और उसमें gene therapy जो आई है उसका injection फॉर्म आया है, उसे हम LUXTURNA के नाम से जानते हैं। वो बेसिकली एक जो डिफेक्टिव जीन है उसका हेल्दी वर्जन एक वायरस के अंदर हम लोड करते हैं और उस वायरस को एज अ कैरियर यूज़ करते हैं, क्योंकि वायरस की टेंडेंसी होती है सेल्स को इन्फेक्ट करने की। तो इसमें हम वायरस को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, उसके हार्मफुल जीन्स हटा देते हैं और उसमें हम हेल्दी जीन इंसर्ट कर देते हैं जो कि हमें चेंज करना है। तो बेसिकली इसे हम वायरस को एज अ कैरियर यूज़ करते हैं और वो डैमेज सेल के अंदर जीन को ले जाता है और वो जीन फिर रिप्लेस हो जाता है फॉल्टी जीन को हटा के, और फिर वो सेल्स धीरे धीरे अपने आप फंक्शन करने लगते हैं और आ, फिर हीलिंग का प्रोसेस शुरू हो जाता है। इस दवाई को retina तक पहुंचाया कैसे जाता है, उसके लिए बेसिकली सर्जरी करनी पड़ती है। retina के अंदर जो जेल है उसको हटाया जाता है पहले विट्रेक्टमी द्वारा, फिर retina का जो मोस्ट सेंसिटिव एरिया है मैक्यूला, उसके पीछे इसको एक injection के फॉर्म में दिया जाता है। सब रेटिनल injection कहते हैं हम इसे। और इस injection के ज़रिए जो भी दवाई है वो retina के पीछे एक फ्लूइड के फॉर्म में इकट्ठी हो जाती है। फिर उसमें जो भी वायरस वेक्टर्स हैं वो वायरस धीरे धीरे retina के सेल्स तक पहुंचते हैं और धीरे धीरे वो वहाँ पे उनके जीन्स को चेंज करने लगते हैं। और फिर ऐसा देखा गया है LCA में कि इस gene therapy के बाद नज़र में इम्प्रूवमेंट आया है। स्पेशली जो अर्ली स्टेज के बच्चे हैं उनमें ये करा गया है तो उनको बिल्कुल कम दिखने से लेके अब वो फंक्शनल हो गए हैं, अपना काम खुद कर सकते हैं, खेल सकते हैं, पढ़ सकते हैं, स्कूल जा सकते हैं। तो ये एक अच्छा बहुत ही path breaking break through development है gene therapy को लेके। बहुत ही कम बीमारियां हैं टोटल ह्यूमन बॉडी में जिनका gene therapy अभी तक पॉसिबल हो पाया है, तो उसमें से एक हमारी retina की ये बीमारी है उसमें स्पेशली जो R P E sixty five gene mutation वाले पेशेंट्स हैं, उनके लिए ये स्पेसिफिक डेवलप की गई है। अभी भी एक तरह से आप मान के चलें कि ये एक्सपेरिमेंटल स्टेज ही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अभी इसके ट्रीटमेंट्स नहीं हुए हैं। हालांकि ये कमर्शियली अवेलेबल है, बट इसका कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। एक दोनों आँख का ट्रीटमेंट आप मान के चलें अराउंड सेवन टू seven point five crore के आसपास आपको पड़ेगा। और उसके बाद भी ऐसा नहीं है कि आपको सब कुछ क्लियर दिखेगा, जिनको बहुत कम दिख रहा है वो थोड़े से फंक्शनल हो जाते हैं। तो gene therapy अभी एक बीमारी की आई है, तो उम्मीद है कि आगे जाके और भी बीमारियों की gene therapy आएगी। बट इसमें एक लिमिटेशन ये है कि ये अर्ली स्टेजेस के लिए ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। क्यों? क्योंकि अर्ली स्टेज में फोटोरिसेप्टर्स फिर भी थोड़े बचे हुए रहते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था शुरू में, फोटोरिसेप्टर एक बार मर जाते हैं तो उन्हें वापस ज़िंदा करना अभी तक तो पॉसिबल नहीं है। तो अर्ली स्टेज में जहाँ पे फोटोरिसेप्टर्स में थोड़ी सी जान है, बचे हुए हैं, उनको हम प्रिजर्व कर पाते हैं और वो फिर धीरे धीरे फंक्शनिंग अपनी बढ़ाते जाते हैं, जिससे कि vision आता है। तो ये एक लिमिटेशन हमेशा रहेगा gene therapy में। Gene therapy जो सेल्स कॉम्प्रोमाइज्ड है उनको बचा सकती है, डेड सेल्स को ज़िंदा नहीं कर सकती है। तो उसके लिए अलग अप्रोच पे रिसर्च चल रही है, उसके लिए स्टेम सेल रिसर्च चल रही है, उस पर भी हम एक वीडियो बनाएंगे आगे। तो ये मैंने ब्रीफ में बताया था आपको gene therapy के बारे में कि retina में कैसे ये हो रही है और इसके क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या-क्या limitations हैं। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आँखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।